Bollywood director remo d'souza ने race 3 को बनाने में किसी प्रकार की कमी नहीं रखी। फिल्म के एक्शन सीन से लेकर खूबसूरत गानों तक सबकी खूब चर्चा हो रही है। बताया जा रहा है कि निर्माता ने race 3 को 150 करोड़ के बजट में बनाकर तैयार किया है। race 3 के वीडियोस को देखकर अगर इसके प्रमोशन कास्ट का अंदाज़ा लगाया जाए तो यह साफ साफ लगता है कि फिल्म पर इतने करोड़ रुपए वाकई में खर्च किए होंगे। फिल्म में जो भी वीडियोज़ अभी तक सामने आए हैं उन्हें दर्शकों द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहित किया गया है। अपनी स्पेशल रिपोर्ट में हम आपको ऐसी 5 रीजंस बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आपको पक्का हो जाएगा कि इस साल की सबसे बड़ी ओपनर बनने वाली है। पहला, ज़बरदस्त एक्शन सीन्स। फिल्म race 3 का ट्रेलर देखकर यह साफ हो गया है कि दर्शकों को इसमें ज़बरदस्त एक्शन सीन्स देखने को मिलेंगे, चाहे हवा में उड़ती हुई गाड़ियां हो या फिर भाईजान के हाथ से रॉकेट लॉन्चर लॉन्च हो रहा हो, सभी को दर्शकों ने खूब ज़्यादा सराहा है। फैमिली एंगल, यह तो सब जानते हैं कि race फ्रेंचाइजी अपने एक्शन और ट्विस्ट टर्न्स के लिए जानी जाती है। हालांकि इसकी तीसरी कड़ी में दर्शकों को फैमिली का एंगल भी देखने मिलेगा, जो इस ईद के मुताबिक एक परफेक्ट रिलीज बनता है। ईद के त्यौहार पर लोग अपने पूरे परिवार के साथ सिनेमाघरों में आएंगे और भरपूर लुत्फ उठाएंगे। नंबर 3, बॉबी देओल की कमबैक फिल्म। Salman Khan की फिल्म होने के साथ साथ यह बॉबी देओल की फिल्म भी है। अगर आप फिल्म की मार्केटिंग पर ध्यान दें तो उसे केवल भाईजान की फिल्म के रूप में प्रमोट नहीं किया जा रहा, बल्कि बॉबी देओल की कमबैक फिल्म के रूप में भी बुना जा रहा है। इसके लिए बॉबी देओल के उन फैंस को भी खूब सपोर्ट मिलेगा जो उनकी पसंदीदा स्टार्स के ज़बरदस्त कमबैक का इंतजार कर रहे हैं। नंबर 4, ग्लैमर का तड़का। race 3 जैसी फिल्म के साथ साथ इस फ्रेंचाइजी का एक नया रंग देखने के साथ साथ निर्माताओं ने इस बात का खूब ख्याल रखा है कि दर्शक सिनेमाघरों के अंदर चौंक न जाएं। इसी के चलते उन्होंने race फ्रेंचाइजी के ग्लैमर वाले एंगल को बनाए रखा। daisy shah और जैकलिन फर्नांडिस का कातिलाना अंदाज पहले ही लोगों के सर चढ़ चुका है। फिल्म के रिलीज तक हर कोई दोनों हीरोइनों का दीवाना जरूर हो जाएगा। Salman Khan, ऊपर बताए गए सारे फैक्टर एक साथ और race 3 में Salman Khan का होना एक तरफ। अब ईद पर अगर भाईजान कोई फिल्म लेकर आए तो ये ऐसा कैसे हो सकता है कि लोग सिनेमाघरों तक ना आए। हर साल की तरह इस साल भी ईद पर बॉलीवुड के सुल्तान का जलवा देखने को मिलेगा। यानी ये हमारे मुताबिक 5 खास बातें थी जो दर्शकों को race 3 के लिए बेकरार कर रही हैं। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप इस मूवी को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं और क्या आपने इसकी एडवांस बुकिंग कर ली है। और सब्सक्राइब करें देखो देखो, क्योंकि बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर आपको यही मिलती है सबसे पहले।